कछा हमारी क्या क्या बढ़ाती है भक्ति ज्यान और वैराग्य जिसे अपनी भक्ति बढ़ानी हो वो कछा सुने जिसे अपना ज्यान बढ़ाना है वो कछा सुने जिसे अपने अंदर वैराग्य को प्रगट करना है वो कछा सुने यदि आप चाहते हैं कि आप भी इन चीजों को बढ़ा सकते हैं या आप भी चाहते हैं कि मेरे अंदर भी चीजों बढ़ें कछा सुनना चाहिए और मुझे लगता है कि सांती धन में होती तो धन पाकर के लोग शांती को प्राप्त हो गए होते बहुत पैसे वाले लोग हैं पर जीवन में अशांती है धन तो है पर शांती नहीं क्यों क्योंकि धन शांती कब देगा जब वह धन धर्म से जोड़ेगा धर्म में सांती है साहब धन में सांती नहीं है धन ने बुद्धी बिगाड़ दी माता कैकई कि बुद्धी किसने बिगाड़ी मंत्रा ने मंत्रा ने क्या कहा तू महरानी बन जाएगी तू राजमाता बन जाएगी तेरा बेटा भरत राजा बनेगा तू राजमाता बनेगी राजा की मा राजमाता ये धन का जो लोभ भर दिया ना घुसा दिया खोपडी में मंत्रा ने तो मा कह कही को क्या आ गया था लालच लोभ तो धन तो मिला, ना धन मिला ना धर्म रहा, धन के लालच में ना धर्म रहा ना धर्म रहा, इसलिए कहता हूं कि शांती धन से नहीं है, धन से सांती मिलती तो भारत जी राजा बन जाते, फिर राम जी को भारत जी को क्या जरूरत थी खणा उसरे पर रखे, और राम जी के च चरणों में वहाँ चित्रकूट जाने की शांति यदि भरत जी को धन से मिल जाती तो आयोध्या का राज सिंघासन तुनके इंतिजार ही कर रहा था पर शांती राज सिंगासन में नहीं थी सांती तो राम जी के चरणों में थी स्री भरत जी सांती के लिए चरणों में गए इसलिए आप ये ना सोचों की धन पालेंगे शांती मिल जाएगी बड़ी बड़ी गाड़ियां बड़े बंगले वाले लोग भी अशान्त हैं साहब परेशान हैं डिप्रेशन में हैं सोच रहे हैं परेशान है क्या करें इसलिए सान्ती का मूल क्या है सान्ती किसे कहते है सान्ती पाना है तो सिर्व भगवान की कथा मैं tul door भगवान के चिंतन में परोपकार की भावना में सदा समाच की सेवा की भावना में शान्ती है जमान आपको गालियां दे जमान आपको आलोचना करे आपकी जमान आपको कुछ भी कहे पर फिर भी आप धर्म और सत्य ना छोड़िए सांती धर्म में है ये गौर्य गोपाल अन्य छेत्र चलता है जब ये दास अनिरुद्ध अन्य छेत्र में अन्य बांटता है ना बड़ी सांती मिलती है आप एक काम करना आप किसी दिन किसी भूखे को भोजन कराना अपने नगर, अपने शहर, अपने हां आप किसी उस आदमी को देखो करोड़ पतीयों को बुला के भोजन में बिठा देना क्योंकि उनके पेट अलरेडी भरे हैं आप किसी दिन फुटपात पर जाना, है ना, अपने हाथ से खीर बना कर ले जाना, जो फुटपात पर छोटे-छोटे बच्चे है ना, उनके गरीवों के जुगी जोपडियों में, उनके पास थोड़ा बैठना, और अपने हाथ से खीर कटोरियों भरके उनके बच्चों को पिलाना, उन्हें माल पुआ खिलाना, उन्हें टॉफी खिलाना, उन्हें खिलोने देना, वो बच्चे, जब वो खीर खाएंगे, टॉफी लेंगे, खिलोनों से खेलेंगे न फिर उन्हें देखना, उनकी खुशी को देख करके न, आपका हरदें, खुशी से भर जाएगा, सांती कहा है इसलिए सेवा इसलिए दास अनिरुद्र क्या करता है सेवा भक्ती का तात्पर है सेवा आप रोज कोई ना कोई सेवा करें धन का अर्थ है धन भगवान ने दिया हो से धर्म से जोड़ें जैसे हमारे जैपुर से आए भायार स्री जुगल किसोर जी डेरे वाले आपकी और से एक होल का निर्माण कराने का संक्ल पे लिया भगवान ने धन दिया है तो ये अपना पूरा धन धर्म से जोड़ते हैं सतो पयोगके हैं इन्होंने ना जाने किitने लोगों के आखों के operation कराए है, free मैं नेह शुल वा किए, तो धन हैं, तो केवल धर्म करते हैं ये, बाकि इनका कोई अपना ना नसा है, ना कोई खर्चा है व्यर्थ का, सिर्भ धन है, तो धर्म से, जितना हो जाए उतना करते हैं, आपके द्वारा यहां पचास वरत धमाओं के रहने की विवस्था भाईयाजी ने ऐसा बताया था हमसे कहा था ऐसा जगह ऐसा बनवाएंगे माओं के लिए ऐसा हॉल के देखने लायक होगा मतलब सुंदर से सुंदर कहने का ताट पर यह हुआ कि धन धर्म से जोड़ने के लिए होता आपके पास भी धन है तो उसे धर्म से जोड़िएगा इसलिए लोग अशान्त हैं क्योंकि कमा कमा के तिजोरियां भर रहें है ना कोई उप्योग नहीं है उसका कि किसी जरूरत मंद को दे दे पहले तो द्वार पर भिखारी आ भी जाता था भाईया रोटी दे दो अब तो आजकल वो भी नहीं मिलते फ्लोरों में लोग रहते हैं उपर अब कौन चड़के जाए गुस्नी मना गार्ड खड़ा है पहले तो घर में गाय आजाती थी चलो गाय को एक रोटी आदमी खिला देता था अब तो गाय भी सहरों में नगरपालिका ने बंद कर रखा कोई गाय नहीं दिखेगी नगरपालिका कि चौकसी है चारों तरफ गही नहीं गूम सकती क्या हुँ जी कुत्तों की छूट है तो कल्योग की पहचान है हम गाय की सेवा करने वाले लोग कुट्टे की भी सेवा करो हम यह नहीं कहते हमारे यहां कुट्टे की भी रोटी निकलती अंतिम रोटी किसकी कुट्टे की पहली रोटी किसकी गाय की तो हम यह नहीं कहते हैं कुट्टे को ना रखो ये गलत है कुत्ता द्वार पे अच्छा लगता है द्वार पे हो तो अच्छा है गाय घर के अंदर हो तो अच्छी है और कुत्ता घर के बाहर हो तो अच्छा है पर उल्टा हो गया कुत्ता घर के अंदर हो गया गाय घर के ये कल्य हो गया जहां गीता पुरान वेद फुट पात पर बिखते हो और जूता बड़े बड़े शोरूमों में बिखते हो यही तो कल्युक की सुरुवात है जूते बड़े बड़े शोरूम में है और गीता वेद पुरान फुट पात पर रखे गीता दस रुपय की आती है गीता प्रेश गोरक पुर की गीता छोटी सी आप जिसे जोले में रख सकते हैं दस रुपय की 20 रुपय की आ जाएगी यर्थ सहेत और क्या 15-12 रुपय की और जूता शोरूमों में 2000-5000 से कम का कोई जूता ही नहीं जूता आदमी भले पांच हजार दस हजार के खरीद ले लेकन बीस रुपए की गीता खरीद के नहीं पड़ता गीता से मतलब नहीं है साहब इसलिए तो दिक्कत है न लोग गलत रास्ते पर निकल पड़े कल्योग शरम सीमा पर अभी पहुँचा नहीं है पर यही हाल रहे यदि नहीं सुधरे लोग तो पहुँच जाएगा क्रिष्ण प्राप्ति करम सास्वत साधनम तद्वदाद होना हमें ऐसी कछा सुनाई है सूत जी ने साउनकादी रिश्यों ने कहा क्रिष्ण की प्राप्ति हो जाए एक बार भागवश सुने इंद्र आए एक बार इंद्र को लगा की चलो शुगदेव भागवश सुना रहे हैं परिक्षित जी को हम सुने आवे चले श्वर्ग का अमरत लेकर आए शुगदेव जी से कहा परिक्षित को पिलाओ इरे कथा अमरत आप हमें पिलाओ शुगदेव भागवश स्रेष्ठ है बताओ सुरग का अमरत स्रेष्ठ है या भागवश की कथा स्रेष्ठ है क्यों भागवश की कथा स्रेष्ठ है तो कैसे है और स्वर्ग का अमरत स्रेष्ठ है तो कैसे दोनों मैं जो स्रेष्ठ कहेंगे आप उससे सिद्ध करना होगा सिद्ध हम करते हैं भागवत जी को शुकदे भगवान ने कहा कि स्वर्ग कमरत कोई पी लेगा तो स्वर्ग मिलेगा पर भागवत अमरत कोई पी ले भागवत मन लगा कर सुन ले पर भक्ती रम जाए उसके अंदर भक्ती प्रवेश कर जाए तो वह भक्ति जो भागवत से मिली भक्ति है वह भक्ति उसे भगवान से मिला करके रहेगी स्वर्ग का अम्रत स्वर्ग तक पहुँचाएगा पर भागवत से मिली भक्ति आपको भगवान तक पहुँचाएगी इसलिए ये भगवान तक पहुँचाने का साधन है इसलिए स्वर्ग के अम्रत से करोणों गुना स्रेष्ट है भागवस सुनने से जीव मात्र का कल्यान होता इसलिए भागवस सुना करो भाई एक बाद बताएं अच्छे विचार कुछ देर के लिए आते हैं और आकर के अच्छे विचार चले जाते हैं इसलिए जब विचार अच्छे आए तो अच्छा काम कर लो कल ये अच्छे विचार आएंगे इसकी गारंटी नहीं है किल आपकी संगती गलत हो गई और गलत-गलत विचार आगए, क्या भरोसा, भाई अजामिल नाम का एक आदमी था, आपने अजामिल का तो नाम सुना होगा, अजामिल नाम के पंडित जी थे, अजामिल जाती का ब्रामन था, बड़ा भक्त था, बड़ी पूजा करता था, ले भगवान से दूर हो गया, कोई अब कहता नारण नारण बोले नहीं बोलूँगा, क्या नहीं बोलेगा बोले वही नहीं बोलूँगा जो तू बुला रहा है, मतलब धोके से भी नारण नहीं बोलता था, फिर संतों ने बधिवत उसको बेटे का नाम रखा नारायन, तब बे इसलिए जब बुद्धी अच्छी हो तो अच्छे विचारों के साथ अच्छे काम कर ले अच्छे काम करने के लिए अच्छे कामों को कल पर नहीं टालना चाहिए काल करे सो आज कर आज करे सो अब पलमें प्रलाय होएगी बहुरी करेगा कब और बुरे विचार आएं तो कल पर टाल दो आज करे सो काल कर काल करे सो परसों जल्दी जल्दी क्यों करता है जिन्दा है अभी बरसो बुरे विचार कल पर टालो अच्छे विचार अच्छा काम